विश्व शांति सेवा चैरिटेबल ट्रस्ट की एक पहल। क्या है हमारी संस्कृति, क्या है हमारा धर्म? आइए समझते हैं धर्म एवं संस्कृति की परिभाषा पूज्य Shri Devkinandan Thakur Ji के श्रीमुख से।
सभी प्रभु प्रेमियों को मेरा प्यार भरा राधे राधे। आज अब आपको हम बताएंगे कि काफ़ी भक्त कहते हैं कि भगवान मेरे पास आते नहीं हैं। ये सच नहीं है कि भगवान आना नहीं चाहते, सच यह है कि हम बुलाना जानते ही नहीं हैं। एक भक्त ने बड़ा सुंदर लिखा है, लोग कहते हैं भगवान आते नहीं, वो कहते हैं कि तुम द्रौपदी की तरह हम हमें बुलाते नहीं। लोग कहते हैं भगवान खाते नहीं, वो कहते हैं सबरी की तरह तुम खिलाते नहीं। वो आने को भी तैयार हैं, वो खाने को भी तैयार हैं, वो तुम्हारे पास रहने को भी तैयार हैं, लेकिन वो हृदय तो हो, वो प्रेम तो हो। एक बार की बात है, भगवान श्री कृष्ण द्वारका में राजमहल में स्वर्ण भवन में विराजमान थे। रुक्मणी जी उन्हें छप्पन भोग आरोगा रही थी। स्वर्ण का थाल भगवान के समक्ष विराजमान था और सुंदर सुंदर व्यंजनों से भरा हुआ था। जैसे ही पहला ग्रास लिया, भगवान को वहाँ स्वयं श्री रुक्मणी जी अपने हाथ से मोरछली के पंखे से उनकी हवा कर रही थी। तो जैसे ही पहला ग्रास भगवान ने अपने मुख की तरफ बढ़ाया तो अचानक से उन्हें कुछ ध्यान हुआ और वो बिना भोजन किए वहीं टूक छोड़कर दौड़ पड़े। जितनी भी रानियां, जितनी भी सेवक वहां खड़े थे, सब अचरज में पड़ गए कि आज तक ऐसा नहीं हुआ कि प्रभु भोजन प्रसाद छोड़कर भागे हों, आज प्रभु कहाँ जा रहे हैं। सब रानियां दौड़ती हुई जाने लगीं, उनके पीछे पीछे जा रही थीं। उसी समय देखती हैं कुछ देर बाद ही भगवान श्री कृष्ण पुनः वापस आने लगे और उस आसन पर विराजमान होकर प्रसाद पाने लगे, भोजन ग्रहण करने लगे। भगवान ने भोजन प्रसाद ग्रहण किया, हस्त प्रक्षालन किए। हस्त प्रक्षालन के बाद श्री कृष्ण ने जब रुक्मिणी जी की तरफ देखा तो उनके मुख पर जो प्रश्न के चिन्ह थे वो अभी भी उभरे हुए थे, मानो वो जानना चाह रही थी कि आप गए कहाँ, गए तो गए क्यों नहीं, बीच में से लौट क्यों आए। ये प्रश्न उनके मुखमंडल पर प्रत्यक्ष दर्शन दे रहा था। भगवान श्री कृष्ण ने पूछा, रुक्मिणी कुछ पूछना चाहती हो? बोले जी हाँ, मैं पूछना चाहती हूँ। पूछो, क्या पूछना है?
तो रुक्मणी ने पूछा, प्रभु आज तक ऐसा नहीं हुआ कि आप भोजन की थाल को छोड़कर कहीं जाने लगे हो, और गए भी तो फिर जा भी नहीं पाए, आप वापस ही लौट आए, ऐसा क्या हुआ? अचानक से आपको ये स्थान त्यागना पड़ा, अचानक से आपको ये भोजन छोड़कर जाना पड़ा, ऐसा क्या हुआ? तो भगवान श्री कृष्ण मुस्कुराकर कहने लगे, रुक्मणी, जब मैं भोजन ग्रहण करने लगा उस समय कुछ दुष्ट प्रवृत्ति के लोग मेरे एक परम भक्त के ऊपर पत्थर उठा उठाकर मार रहे थे, और जब मेरे भक्त को कोई इस तरह से मारता है तो मेरे से बर्दाश्त नहीं होता। मैं उस भक्त की रक्षा करने के लिए दौड़ पड़ा, लेकिन जैसे ही मैं महल से बाहर निकलने वाला था तो उस भक्त ने भी पत्थर उठा लिया और भक्त भी उनको मारने के लिए तैयार हो गया और तो मैं वापस आ गया। बोले प्रभु फिर क्यों वापस आ गए? बोले जब तक व्यक्ति मेरे ऊपर पूर्ण आश्रित ना हो, मेरे ऊपर भरोसा ना करे, तब तक मैं उसकी रक्षा कैसे कर सकता हूं? जब जीव को अपने ऊपर भरोसा रहता है, जब जीव को अपने ऊपर विश्वास रहता है, जब तक वो अपने आप को सक्षम समझता है, तब तक जीव अपने आप से जो भी करना चाहे करे। लेकिन जब जीव अपने आप को निर्बल समझता है, जब जीव मेरे आश्रित हो जाता है, तभी मैं उसकी रक्षा करने के लिए जाता हूँ। तो जब उस भक्त ने पत्थर उठा लिया तो उन लोगों में और भक्त में ज़्यादा अंतर रहा नहीं, इसलिए मैं वापस आ गया और भोजन ग्रहण कर रहा हूँ। हे मेरे प्यारे हो, इस बात से हमें बहुत कुछ सीखने को मिलता है। हम एक माला करते हैं और लोगों से शिकायत करते हैं कि भगवान ने हमें दिया नहीं, भगवान हमारी सुनता नहीं। सच यह है कि हमें भगवान पर भरोसा नहीं है, और जब तक जीव को भगवान पर भरोसा नहीं होगा तो आप ही बताइए भगवान आपकी मदद कैसे करेगा, भगवान आपकी हेल्प कैसे करेगा। अगर हम और आप चाहते हैं कि भगवान हमारी मदद करे, भगवान हमारी हेल्प करे, तो उसके लिए सबसे ज़्यादा आवश्यक है भगवान के ऊपर भरोसा करना। जो जीव जितना भरोसा करेगा भगवान उतने ही उसके करीब हो जाएंगे। द्रौपदी की रक्षा भी भगवान ने तब तक नहीं की जब तक द्रौपदी ने दोनों हाथ ऊपर नहीं कर दिए, और जब द्रौपदी ने दोनों हाथ ऊपर किए तो भगवान वस्त्र बनकर उसके अंग से लिपट गए। उसकी स्थिति जानते हो ना आप, वो रजस्वला स्थिति थी उस समय।
तो जब भगवान को लगता है कि आपको उसकी ज़रूरत है तो न वो कोई व्यवस्था देखता है, न आपकी वो कोई अवस्था, आपकी अवस्था देखता है, न अवस्था देखता है, न व्यवस्था देखता है। जब भगवान को लगता है कि आपको उसकी ज़रूरत है और आप पुकारने वाले निर्बल हैं, उसी के चरणों में समर्पित हैं, तो तुरंत भगवान आपके यहाँ दौड़े चले आते हैं। तो ये मत कहिएगा कि भगवान आते नहीं। अब अगर कहना हो तो ये कहिएगा कि हम कभी दिल से भगवान को बुला नहीं पाते। जिस दिन आप मन से भगवान को बुलाएंगे, भगवान आपके यहाँ दौड़े चले आएंगे, ऐसा मेरा मानना है। तो प्रेम से भगवान को बुलाइए, उन पे भरोसा करिए, उन पे विश्वास रखिए, भगवान एक दिन अवश्य आएंगे और हम सबकी मनोकामना पूरी करेंगे। राधे राधे।
विश्व शांति सेवा चैरिटेबल ट्रस्ट के द्वारा चलाए जा रहे सोशल मीडिया से आप सभी भी जुड़ें। यूट्यूब के सब्सक्राइबर बनने के लिए यूट्यूब में टाइप करें देवकी नंदन जी महाराज। फेसबुक पर पूज्य महाराज जी के आधिकारिक पेज को लाइक करने के लिए देवकी नंदन ठाकुर जी सर्च करें। ट्विटर पर पूज्य महाराज जी को D N underscore Thakur underscore ji follow करें।